नमस्कार अभी हाल ही में पस्चिम मंगाल के कोल काता में एक बड़ी रैली राजनेतिक रैली हुई जिसकी चर्चा पूरे डेश में है चर्चा किसलिए है पहले ये हम जान लेते हैं और ये चर्चा कितनी नतीजों को प्रभावित करेगी 2019 के जनरल एलेक्शन में ये अलग विशे है सबसे पहले मैं आपको थोड़े स्टाटिस्टिक्स रख देता हूँ ताकि तस्वीर क्लियर हो सबसे पहले आप समझेए कि कितने दलल शामियो इस में हुए इस में रिवी का नाम दिया यूनाइटिज इंडिया मम्ता ने इसको लीड किया इसमें जो सब दलल शामियं हुए कुल 22 22 कुल पार्टियां शामिल हुई लेकिन ऐसी पार्टियां सिर्फ 13 हैं जिनके जो है सांसर 14 हैं जिनके सांसर इस सब्सक्राइब लोग सभा में यह पार्टियां है एई-ई-ई-ई-फ कंग्रेस ज्छारखंड मुक्ति मोर्चा समाजवादी पार्टी राष्टी लोगदल जेडियेस टीडिपी नाशनल कॉंफरेंस ट्रणमूल कंग्रेस राष्टवादी पार्टी आमवादी पार्टी आफ जेटी इत्यादी अगर हम इस पूरे उसको देख हैं इसमें जो बडिवाटिय से लोग सभा में सब्सक्राइब कुल 63-4 सीटें आती हैं जहां 63 फीज़ी जो सीटे होती है कुल लोग सभागी पास्ट पैसालीस में से जो है एक सो दो सीटे ड्रेश्ट आप इंडिया से आती है 202 सीटे अब हम यह देखें कि यह जो जितनी पार्टी है जुटी इनका जो वोट परसेंट था 2014 में वो करीब करीब 56 परसेंट था याने 55.99 फीज़ी वोट इन लोगों ने 2014 में अपने अपने इस तर पर हासिल किया था इस लिहाँ से अगर देखें तो यह बड़ी स्ट्रॉंग रैली थी और एक स्ट्रॉंग मैसेज देश के अंदर था इसकी एक वज़े यह और है कि इस पूरी रैली में जो नेता शामिल हुए थे करीब दो दर्जन से अधिक नेता इसमें शामिल हुए जिनमे चार मुख्य कि मुख्य मंतरी मंतरी दिली के मुख्य मंतरी ऐख अगरेश के मिकनदी करनाट के मुख्य कि कुमार स्वामी चार कमंतरि में आप जानी रहे हैं कि कि जो है कि फारुकइज बامदुर्ला शामिल हुए है शामिल हुए हैं और भी इस तरह से देख सकते हैं कि बड़ा मैसेज देने की कोशिश की कई सी अब इसमें जो लोग शामिल हुए अभिशेक मनुसिंगी और मलेकार्जुन खड़के शामिल हुए जबकि मायावती की तरफ से जो है सतीष चंद्रबश्रा उनके शामिल हुए जबकि मोर्चास हेमंत सोरेल हैं किस्टैलिन डियमके से सतीष मिश्राब डियस्पी से अखलेश यादाव समाजवादी पार्टी जैन्द चौदी आर रालोग से कुमार स्वामी जेडियेस से चंद्रबाबो नाईडू टीडिपी से फारुक अब्दुल्ला नैस्मिल कॉंफ इस तरह से इस तरह से इनके अलावा जो लोग उमर अब्दुल्ला है मेवाणी है एक जो अरुनांचल कॉंग्रिस नामसिक पार्टी बनाई है अरुन शौरी इसमें रहे इसमें रहे हार्दिक पटेल देव गोड़ा और दो महतुरून लोग इसमें रहे इनका नाम ही यश बाज्जन्दा पार्टी के पूर्विदेशमंद्री यश्वन्सिना पार्टी के पूर जहाजरानी मंतरी और सांसक शत्रवन्सिना जो है यहां से इसमें शामिर हुए उस पूर बेदा हूं और अपको बिता हूं कुछ लोग आसे हैं जो ऐसी रैलिए हो या वैसी पुल मि कितना है अभी तक कोई भी किसी भी एलेक्शन में हम बहुत कैलकुलेटिव नहीं कह सकते जिनको किसी परसेंट में नहीं अभी तक तौला गया तब्दील किया गया हां लेकिन वो लोग जो कुछ भी कहते हैं मीडिया उनकी बात को अटेंशन करता है और कितना कहीं प्रभाव ने कांदूरन किया था चार-पांची साल पहले उसके बाद से वो नेता बने हैं तो फिर पीछ मुड़कुन देखा नहीं है लेकिन हार्दिक पटेल के कहने से कितने वोट कनवर्ट हो रहा है यह कहपाना इसका कोई आकड़ा बहुत साइंटिफिक वैग्यानिक नहीं है प अपने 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 लोग समय से अच्छे दिग्ज नेता रहे हैं यश्वन सिना लंबे समय तक हजारी बाक्स से प्रदिक प्रतमेद्व करते रहे हैं यह फिल्म में बड़ा नाम है यह लोग का अपना ही वजूद है लेकिन जो कुछ लोग इसमें दिखाई देते हैं अ है जैसे गुजरात में बहुत हला मचा है गुजरात चुनाव हार जाएंगे लेकिन गुजरात में जो है बीज़ेपी पे गई सब कुछ हुआ बाइस साल तक शासन करने को है तो इस सब्सक्राइब करना है इसको इस वजए से नोंने सब को यहां पर लेकर रखा उमर को और सिर्फ 5-6% वोटिंग के बाद जो है खुद फारुग अबदुल्ला आये हुए हैं अब इनका देखें आप कि फारुग अबदुला का पूरे देश की संसर्द में नैशनल कॉन्फरेंस की एक सीट है एक सीट में उनका जो वोटिंग परसेंट है पूरे देश भर में वो स हमें इनको बहुत बड़ी शक्ति माले तो कोई बहुत बड़ा वो नहीं है एक जैंत चौधरी है राश्री लोगदन लोगदन के एक लोटी सीट है वह भी अभी अभी आई है इसको हम लेने इसका वह भी सब ने मिलकर लड़ी तब इनका जो वोट परसेंट है उनका वोट इनका वोट भी बहुत जादा प्रहावशाली इसमें नहीं रिखता है इसमें शामिल है कुछ नई पर्सेंट वाली पार्टी सिर्फ कॉंग्रेस रही लेकिन उससे भी राहुल गांदी शामिल नहीं हुए इसलिए जो है अभिशेक मनु सिंगरी और खड़गे उनकी परसेंट शामिल हुए इनका उन्नीस दश्मलाव पांच दो परसेंट वोट जो है लोगसभा के अंदर इनको मिला पिछले 2014 के चुनाम और उसके बार सेक्ड नार्टिस पार्टी सीटों के मामने में अगर बात क करेंगे तो वह जरूर यहां पर कहा जा सकता है अब आप समझेए यह जो युनाइटेड इंडिया के नाम से रैली की गई इसका वोट परसेंट आपको बहुत बड़ा दिखाई दे रहा होगा बताए मीडिया ने भी कुछ जगह पर यह वरसेंट परसेंट को बहुत जो में आती हैं दूसरा फेक्टर 63 फेजदी सीट है तीसरा फेक्टर 12 cm x cm याने चार मौजूदा cm और 8 x cm शामिन होगे तो इस तरह के कुछ पॉइंट्स को बहुत आगए हाइलाइट किया गया लेकिन जब हम सीट में कर्वर्जन देखते हैं तो करीब 125 सीट इनकी दिखा होगे और अपनी शक्ति प्रदर्शन किया अब इसके बाद जो बचे दल है उनकी संख्या बहुत बड़ी है वह भी करीब करीब इतने ही दल जो है और बाहर इतने ही सीटों के दल अभी ना तो यूपी में है ना एंडिये में है तो तीसरे मोर्ची की संभावनाई भी बरा से बयान दिया वह क्या सीन है वह प्यासीं वह क्या सीन है यह कुछ और बच्चे आपस में खेल रहे होते हैं और बच्चा रही कोई जो नर्ट जीत रह खूदे और एक हर जाता है तो वह कुछ ऐसी ही कि पॉइंट को उठाता है जो कि ये साबित करता है कि विर बच्छे को दुख हुआ है जो भी उसकी हाथ सो फुझ गहरा सत्मा लगा है लेकिन वो सद्में उबरने के लिए कहता है आठ सात बार जीता हूं आठ आठ भार नहीं आठ भी आठ भार की बजाए कहता है कोई बार भी साथ बार जीतने वाला शेर है अभी शे कुछ भी हैं तरसल यह जो शब्द है यह भय से निकला हुआ पूसभावी गूरूप से भय होना भी चाहिए